प्यार जब हद से गुजर जाए तो पूजा बन जाता है और जब पूजा हद से गुजर जाए तो वो जुनून बन जाती है और यही हुआ है रोमी के साथ भी। रोमी दीवाना हो गया है साहिबा के प्यार में और अब इसी प्यार के लिए वो बहुत बड़ा कदम उठाएगा। इसी प्यार को हासिल करने के लिए रोमी अब angad को kidnap करेगा, लेकिन उसको ये नहीं पता कि जिस angad को इसने kidnap करा है वो साहिबा का प्यार है और अब साहिबा ही अपने angad को बचाएगी। क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है सीरियल Teri meri dooriyan में, चलिए हम बताएंगे आपको इस रिपोर्ट में। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी आप ज़रूर दबा दें। दोस्तों, सीरियल Teri meri dooriyan में अब आएगा बहुत बड़ा twist, जब यहाँ पर रोमी की एंट्री के बाद पूरी तरीके से बदलेगी जिंदगी, वो भी angad और साहिबा की। angad और साहिबा के बीच में जानबूझकर मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट की है सीरत ने और ऐसे में साहिबा हॉस्टल में आ तो गई, लेकिन इस हॉस्टल में उसकी खूबसूरती पर दिल आ गया है रोमी का। दीवानों की तरह चाहने लगा है रोमी साहिबा को और इसीलिए अब वो बहुत बड़ा कदम उठा चुका है। उसको ये लग रहा है कि angad ने साहिबा की आंखों में आंसू दे दिए हैं, जबकि angad तो साहिबा को लेकर बहुत ज़्यादा कंसर्न था। पर अब ऐसे में रोमी गलत कदम उठाते हुए साहिबा के प्यार यानी कि angad को kidnap कर लेगा और उसको एक कमरे में ले जाकर बंद कर देगा। यहाँ पे हर तरफ अब ढूंढ मच जाएगी कि आखिर कहाँ पर है angad। चिंता हो जाएगी साहिबा को भी, क्योंकि साहिबा के पास वीर का फोन आएगा और वो बताएगा कि भाभी अभी तक भाई घर नहीं आए हैं, वो आपसे ही तो मिलने आए थे। अब ऐसे में साहिबा को भी टेंशन हो जाएगी और साहिबा ढूंढने के लिए निकलेगी अपने प्यार को। लेकिन दोस्तों, इसी दौरान अब यहाँ पर साहिबा और angad के बीच की नज़दीकियाँ फिर से बढ़ेंगी और जो रोमी ने चाल चली है वो कहीं ना कहीं उस पर उल्टी पड़ेगी। और यहाँ पर angad अब लेकर जाएगा अपने साथ अपनी साहिबा को घर। ये कह देगा कि जो इंसान मुझ पे वार कर सकता है वो तुम पे भी कर सकता है, क्योंकि ये लोग रोमी का चेहरा नहीं देख पाएंगे। बच तो जाएगा angad, लेकिन रोमी की आइडेंटिटी रिवील नहीं हो पाएगी, जिस वजह से अब यहाँ पर angad साहिबा को अपने साथ वापस बरार हाउस ले जाएगा और ये कहेगा कि जब तक वो इंसान पकड़ में नहीं आएगा तुम यहीं रहने वाली हो और मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा। दोस्तों, शो में आने वाला है अब सबसे बड़ा twist. कितने एक्साइटेड हैं आप, कमेंट्स में आप ज़रूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।